वेल्कम टू लॉफ यू जीवन एडुकेशन में एक बार फिर से आप सबका स्वागत हैं और हम डिसकस कर रहे थे बीपी सीचन के रिगाड़ेट जिसके अंदर हमने स्टार्ट किया था डिजी स्पोर्ट्शन यानि सेकंड पेपर पेपर हम डिसकस कर रहे हैं यह थे बीपी अंदर हमने कुछ कुछ कॉमन कंडिशन पढ़ ली है और उसके अंदर आगे हम जी इटी सिस्टम यानि गेस्ट्रों इंटर्स्टार्ट पढ़ रहे हैं उसके अंदर हमने नोजिया और ओमिटिंग पढ़ा है देन डाइरिया हमने है तो दो डिजीज पॉर्शन हमने बैसिकली पढ़ी है और आई थिंग आप सबको याद होगे लेकिन आज की शिशन के अंदर हम पढ़ेंगे कॉंस्टी पीशन जो कि काफी इंपोर्टेंट और काफी कॉमन कंडिशन है जो कि आपको कम्यूनिटी के अंदर देखने को मिल तो अपिशर यादि की BPC CHN के रिगार्डे जो कोर्स है जो ट्रेनिंग पिरिएड आपका है उसके अंदर आप क्या पढ़ने वाले हों तो देखी कोई भी डीजीज कंडिशन लाइक आप यहाँ पर डाईरिया की बात करें तो डाईरिया के अंदर आपने नरसिंग के तीके यहाँ तक आप पढ़ते थे जब कर रहे थे उसके बाद यहां इतना पढ़ने के बाद आप यहां पर पढ़ते थे पढते हैं यह भी प्रिवेंट् önसे यहां पढ़ते थे यानि मैनेजमेंट के अन्दर आप उसका सर्जीकल मैनेजमेंट मेनेजमेंट मेहें और से टिर मैनेजमेंट पढ़ते थे पहला आप मेडिकल मेंगेजमेंट पढ़ते थे तरह प्रिवेंशन आप पढ़ते थे तो इतना सा पढ़ते थे अब आपको बीपी सी चुर्स के रिगार्डड जो पढ़ना है वह थोड़ा सा अंतर रहने वाला मैं डिफ्रेंस बताने वालों बैसिकली डिजीस पॉर्षन के इंदर आपको गलतिया नहीं करनी आपको तोड़ा सा सुधार करना है अगर जो भी आपने नरसिंग के पढ़ना ता वही आप इधर इंप्लिमेंट करेंगे इधर आप एक्जाम में लिखकर आ प्राइमरी केर प्रवाइड करने होगी। जैसे की मान के चले कोई डिजी डिजीज कंडिशन आपके पास है डाइरिया तो डाइरिया के रिगार्डिर उसका एंट्रोडक्षन है जो कि आप nursing के अंदर जो पढ़ते थे वैसे ही आप लिख सकते हैं उसके बाद उसका definition वो भी आप nursing के अंदर पढ़ते थे वैसा ही लिखते थे उसके बाद आप लिखेंगे coges उसके बाद आप लिखेंगे coges और उसके बाद आप लिखेंगे risk factor उसके बाद आप लिखेंगे रिस्क फेक्टर अगर है तो रिस्क फेक्टर आप उसके रिगार्डेड आप पढ़ेंगे उसके बाद आप यहां पर पढ़ते हैं sign and symptoms sign and symptoms sorry यहां पर मैंने sign and symptoms नहीं बता है risk factor के बाद यहाँ पर sign and symptoms आप एड़ कर लिजेगा ठीक है यह रिसक फेक्टर के बाद कोजे आपने introduction then definition then coges then risk factor और then sign and symptom और then assessment of patient यह include इसके अंदर किया जा रहा है ठीक है assessment of patient यह इसके अंदर include किया हुआ है यही आप ध्यान रखना है यही आपको ध्यान रखना है कि assessment of patient जरूर आपको mention करना है उसके बाद आप यहाँ पर diagnosis की यहाँ पर जरूरत नहीं होती है diagnosis आप बनाना भी चाते हैं तो डाइगनोसिस डारेकली आप बना सकते हैं ठीक है क्योंकि assessment आप यहाँ पर यहाँ पर आपके पास ज्यादा measures नहीं होते हैं ज्यादा facilities नहीं होती है तो आप कोजेज और साइन्स सिम्टम के according उसका एक तरिक से डाइगनोसिस बना लेते हैं डाइगनोसिस आप फाइंड आउट कर लेते हैं और उसके कोई facilities नहीं होती है ज्यादा facilities नहीं होती है और आपको लगता है कि पैसेंट को facilities की जरूरत है तो फिर उसको refer किया जाता है आप सबको पता होगा उसके बाद आप यहाँ पर management करते हैं और management के अंदर यहाँ पर दो तरीके के management आपको बताने होते हैं दो तरीके के management आपको बताने होते हैं फार्स्ट वन फार्मेकोलोजिकल मेनेजमेंट और दूसरा नोन फार्मेकोलोजिकल मेनेजमेंट यानि कि एक management तो हो जो की medicine से आपको करना है यानि medically treatment आपको देना है और एक medicine एक management हो जिसके अंदर फार्मेकोलोजिकल यूज नहीं होगा यानि मेडिसिन्स कोई ड्रग कोई मेडिकेशन उसको नहीं देनी है और ऐसे ही एड़वाइज तरीके से हाल्थ एजुकेशन यहाप आप कह सकते हैं तो यहाँ पर आप मेंशन कर लिए जगा हैल्थ एजुकेशन भी आपको देनी होती हैं किसके अंदर बीपी सीचन ट्रेनिंग के रिगाडर आपको हैल्थ एजुकेशन स्वी प्रवाइड करनी होगी और देन आप्टर आप क्या करेंगे प्रिवेंशन लिखेंगे प्रिवेंशन लिखने के बाद आप लास्टली और फाइनली रेफर बताएंगे क्या मैं त्युक्त आप मेंशन करेंगे आपको अच्छी तरहये के से बीजब रोगा होगा आप देपा रहेऊ निआप गांट है क्या क्या ल blessings नहीं पर और गांपने नर्सिंग के लिखने तक छी स्न अपर नहीं पर लिखते दो यह सारे आप training के अंदर जो भी पढ़ रहे हैं आप CHO training कर रहे हैं तो उसके अंदर आप mention कर सकते हैं और then after आप यहां पर sign and symptom लिखते थे तो यहां पर आप sign and symptom mention करेंगे दोनों तरह ठीके दोनों जगे आप sign and symptoms mention कर सकते हैं then after diagnosis लेकिन particularly ध्यान रखे particularly ध्यान रखे आप nursing के यहां पर आप नहीं करवा सकते हैं तो इतना आप करने के बाद आप यहां management करते थे management तीन तरीके से यहां पर करते थे आप क्या-क्या medical management surgical management और nursing management then after complication भी यहां पर कर लीजेगा आप complication भी आप यहां पर करते थे complication भी आप लिखते थे देन आपर prevention लिखते थे और यह इतना काम हो जाता nursing care plan बना देते और काम हो जाता लेकिन यहां पर आपको introduction definition coges risk factor sign and symptom यह तो common है लेकिन एक point में highlight यहां पर करूँगा दो तीन point यहां पर में highlight करूँगा उनको आपको ध्यान रखना है वही especially आपको ध्यान रखना है first one point आपको mention करना है assessment of patient patient का assessment जरूरी है अगर आपको marks चाहिए exam के अंदर तो patient का assessment आपको लिखना जरूरी है उसके लावा diagnostic test के अंदर especially ज्यादा कुछ टेस्टेस वहां पर अवेलेबल नहीं होते है तो यह ज्यादा नहीं भी करवाए एक तरीके से normally आप assessment उसका बना देते हैं उसके लावा management के अंदर आपको दो तरीके से management करना है एक तरीके से non प्रिवेंटिव मीजर्स बता देने कि यह जए रिसक फेक्टर है इनसे आप दूर रहे इनको और इनसे प्रिवेंशन रखें लेवल प्रिवेंशन आप यहां पर यूज कर सकते हैं उसके लावा फाइनली आप रेफर जरूर मेंशन करेगा अगर पैसेंट जो treatment आपने दिया है जो management आपने किया है अगर उससे पैसेंट सही नहीं हो पाता है उससे पैसेंट की health में कोई improvement नहीं आता है देन आपकर उसको रेफर बनाना होता है और रेफर आप PSC पर कर सकते ह है आप district hospital में कर सकते हैं आप CSC पर कर सकते हैं कहीं पर भी आप रेफर उसका बना सकते हैं तो I think यह point आपको अच्छे दरगे से समझ आ गया होगा और यह point आपको ध्यान रखना है अगर आप CSO bridge course कर रहे हैं ट्रेनिंग कर रहे हैं तो मिदे friends सारा कुछ आपको समझ आ गय पढ़ते हैं